धर्म प्रभी सर्जुनाओं विश्ववासियों को आज मैं मर्यम के सूरा मर्यम सूरा नम्मर उन्नेस आयत चौदा तक कर्म में बताया था आज आगे बता रहा हूँ यहां पंद्रा में अल्ला ने बताया वसलाम अलैही यूमा वलिदन वयूमा यमूतु वयूमा यूवासु है और हमारी तरफ से उन पर बरावर सलाम है जिस दिन पैदा हुए और जिस दिन मरेंगे और जिस दिन दुवारा उठा कर खड़ा किया जाएगा यह अल्ला सलाम भेज रहे हैं देखिए अल्ला को औरों को सलाम करना पड़ता है और एक जो जगा नहीं है ऐसे अल्ला ने अने जगा सलाम भना इबराहीम सलाम वो बहुत पगंबरों को सलाम है या लाने तो यहां आयत नंबर सुला को देखिए वद्कुर फिल किताब मर्यमा एजिन तबाजत मिन आईलिह माकान शरी शर्किया और ए रसुल कुरान में मर्यम का भी तज़किरा करो कि जब वह अपने लोगों से अलग होकर पूरव की तरफ माले मकान में गुसल के वास्ते जा बैठी अल्ला ने मर्यम को गुसल कहा करना है उसके लिए मेरा बता रहे हैं कि गुसल करने के लिए पूरव के मकान में गुसल करने के लिए बताया जाए आगे बताया सत्रह नम्मर में कि फत्त खजत मिन दूनहिम खिजाबन फारसलना इलईहा रूहना फता मतला लहा बश्रम सवीया देखिए आल्ला ने क्या जिकर फर्माया है फिर उसने उन लोगों से परदा कर लिया तो हमने अपनी रूह श्र्द पध्यान देना अल्ला क्या जिकर फर्मा रहे हैं हमने अपनी रूह जिबरेल को उनके पास भेजा तो वो अच्छे खासे आदमी की सूरत बनकर उनके सामने आखडा हुआ अच्छे खासे आदमी बनकर मरियम के सामने आखडा हुआ कौन जिबरेल और अल्ला ने अपना रूह जिबरील के दोरा भेजा तो अल्ला अगर अपना रूह भेज़ यहां पर शब्द लिखे हमने अपनी रूह यह बकाईदा वर्णा फारुख खान ने लिखा है देखे तो हमने अपनी रूह यानि अल्ला ने अपनी रूह अगर जिबरील के माध्धम से भेज दिया मर्यम के में फूःखने के लिए तो अल्लह अपनी रूँ से खाली हो गए और रूँ से खाली होना के मानी क्या है शरीड में रूँ रहने का नाम जिंदा और निकल जाने का नाम मुर्दा अब दुनिया वालो विचार शिल्मानों कहलाने वालो अकल मंद लोगो अकल रहने वाले लोगो जरा आप लोग स्वेम विचार करें और निरोने लें कि इसमें कहा क्या जा रहा है और एक महिला को नाने के लिए अल्ला को इस्थान बताना पड़े यह तो ताज्यू की बात है चलो कोई बात ही आगे देखो फिर क्या अठारा में क्या बात है बताया वह उसको देखकर घबराई और कहने लगी अगर तू परहेजगार है तो मैं तुझसे खुदा की पला मांगती हूँ यानि मर्यम जब नहा रहे थी वहाँ जिबरील पहुँचे तो जिबरील तो आदमी के वहाँ आदमी के शकल में जिबरील को बेजा तो मर्यम उसे कह रहे है कि तो अगर परहेजगार है तो खुदा की पना मांगती हूँ यानि वो नहा रही थी इस समय पहुच गए वो आहत नंबर मुनिस में बताया कॉल इन्नमै अन्या रसूलुम रसूल रबिक ले आहबा ले आहबा लकी गुलामं जकीया मेरे पास से हट जा जिबरेईल ने कहा मैं तो साफ तुम्हारे परवर्दिगार का पैगंबर फरिष्टा हूँ ताकि तुमको पाक और पाकीजा लड़का अता करूँ देखिए ये जिबरेईल क्या कह रहा है जिबरेईल अपने को पैगंबर भी बताया फरिष्टा भी बताया यहां मौला फारुक खान के आनुबाद है वाई ये कह रहे हैं कि मैं जिब्रील ने कहा कि मैं साफ तुम्हारे परवर्दिगार का पेगंबर फर्शता हूं ताके तुम को पाक वह पाकिजा लड़का अता करूं अब एक महिला को लड़का अता करने के लिए जिब्रील को भीजना पड़ा आगे देखिए भी इसमें क्या बोला मर्यम ने कहा मुझे लड़का क्यों कर हो सकता है हाला कि किसी मर्द ने मुझे चुआ तक नहीं और चुआ तक नहीं है और मैं ना बदकार हूँ मर्यम कह रही है कि मुझे किसी मर्द ने ने चुआ दूसरे सुरह अलिमरान में भी आया है ये कई बार कई जगा है इसकी किस्सा तो मुझे किसी मर्द ने छुआ नहीं है और मेरे अंदर में बच्चा पहला हूँ और मैं बदकार भी नहीं हूँ आगे क्या बोला कॉल कजालिका कॉल रबका वहुआ अलियाखीन यहां बताया जिबरील ने कहा तुमने कहा ठीक मगर तुम्हारे परवर्दिगार ने फर्माया कि मैं की यह बात बे बाप के लड़का पाइदा करना मुझ पर आसान है ताके इसको पाइदा करके लोगों के वास्ते अपनी खुद्रत की निशानी करार दे और अपनी खास रहमत का जरिया बने अब अन्दादर लगा यह कि अपने निशानी बरकरार रखने के लिए औरों को यह बताने के लिए क्या कह रहे हैं कि कुमारी महिला के पेड़ से कुमारी लड़की के पेड़ से बच्चा पैदा करके अपना निशानी बताना चाहते दुनिया मालों को देखिए आगया और देखिए क्या बता रहा है और ये बात फैसला फैसला शुदा है गरज लड़के के साथ वो बाप ही आप हामिला हो गई फिर उसके फिर इसके लोगों ने अलग एक दूर के मकान में चली गई जब लोगों में यहां बच्चा तो वहां से दूर हो गई अलग मकान में हमको रखा गया है आगे बताया गया उन्हें एक खजूर के दरख्त के जड़ में ले आया और बेकसी में शर्म से कहने लगी काश मैं इससे पहले मर जाती और ना पैदा होकर यानि मरियम अफसुस कर रही है कि इससे अच्छा तो यही था कि मैं इससे मर जाती अब खजूर के पैड़ के पास ले जाए गया कोन ले गया यह तो नहीं बताया यहां और कौन था उसका भी जिक्र नहीं किया अब खजूर के प्रेज में को लेके अब क्या हो रहा है पिर और क्या तमाशा आए देखिए दिना फनादाहा मिन तहतिहा अल्ला नाजी नाजनी गद जहला रब के तहता की सरीया बिल्कुल भूली बिसरी हो जाती तब जिब्रेईल ने मरियम के पाईन की तरफ बाईन तरफ से आवाज दी कि तुम कूड़ों नहीं देखो तुमारे परवर्दिगा ने तुमारे करीब ही नीचे एक चश्मा जारी कर दिया है मरियम अफसुस कर रहे थी तो मरियम को जिब्रेईल ने समझा और कहा कि मत करो तुमारे नीचे परवर्दिगा ने एक नहर जारी कर दिया आगे वहुजिया इलाइका बे बेजिस इल जन बेजिस इल बेजिस इन नहलती तुसाकित अलाइकी अलाइके रुता बन जनीग्या और खुर्मे की जड़ पकड़कर अपनी तरफ हिलाओ। तुम पर पक्के पक्के ताजे खुर्मे जड़ पड़ेंगे फिर शौक से खुर्मा खाओ। देखिए कि खजुर के पेड़ को हिलाने के लिए बच्चा जनी क्या उठने की हालात में थी। यानि बच्चा जनने से क्या तकलीफ है क्या परशानी है उसको अल्ला को भी मालूम नहीं है। कि तुम खुर्मे के पेड़ के नीचे हो और उसको अच्टा इच्टा हिलाओ खुर्मे गिरेंगे तुमारे पास तुमारे नस्देक तो उसको फिर खाओ तूँ। अब यह उपदेश मनुष मातर के लिए से मनुष का क्या भलाई है मैं नहीं समझ पाया। आगे देक पुलाओ वकुली वशर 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 बीग वगर्री आइना वइमा तरा वइमा तराइना मिन अल्बशर अहादा वगुली इन्नाजरत लिल्रह्मान सवमन फलम अह फलन अकुल्लिमा अकुल्लिमल यवमल ए इन्सिया और चश्मे का पानी पियो और लड़के से अपनी आँख ठंडी करो फिर अगर तुम किसी आदमी को देखो और वे तुम से कुछ पूछे तो तुम इशावे से कह देना कि मैंने खुदा के वास्ते रोजे की नजर की थी तो मैं आज हरगिस किसी से बात नहीं कर सकती अब देखिए अल्ला उसको जूट बोलना सिका रहे क्या तामाशा है यार मैं नहीं समाई पाया इसको लोग इश्वर ही ग्यान कह रहे हैं यहां पर अल्ला मर्यम को उबदेश क्या दे रहे हैं वो देखिए यह तुम से कोई पूछे तो तुम यह बताना कि मैं कि किसी आदमी को देखो तुम इशारे से कह देना कि मैंने खुदा के वास्ते रोजे की नजर की की थी तो आज हर्गिस किसी से मैं नहीं बोलूँगा यह अल्ला मर्यम को सिखा रहे है जबकि क्या क्या बताया जाँ मैं आगे क्या क्या फाातत बही कौमहा तखमिलहू कौलू या मर्यमू लकद जेता लकद जेते शैयन फरिया फिर मर्यम उस लड़के को अपनी गोद में लिये हुए अपनी कौम के पास आई वो लोग देख कर कहने लगे के मर्यम तुमने तो यकिनन बहुत बुरा काम किया है देखे यह कलाम उल्ला है अल्ला की कलाम है अल्ला ने कहा अब यहां मर्यम के कौम के लोग कह रहे हैं कि तुमने बड़ा बुरा किया आगे देखे यह यह अख्त हारून माकान आबू किम रहा सविन वमाकानत अम्म के बगया अम्म की बगया ऐ हारून की बहन ना तो तेरा बाब ही बुरा आदमी था और ना तो तेरी मा ही बदकार थी यह तुने क्या किया यह जिक्रे फर्माने खुदा है यानि कलाम उल्ला है और यह लोग क्या कह रहे है यह मर्यम जो थी कुछ लोगों का ख्याल है कि मर्यम कोई और थी मर्यम कोई और नहीं थी यह हारून एक प्रमान था हारून उसकी बहन थी और कौम के लोग ये क्या कह रहे हैं कि तेरे मा बाप तो बूरे नहीं थे तू ने ये क्या किया आगे देखे तो मर्यम ने उस लड़के की तरफ इशारा किया कि जो कुछ पूछना है इस से पूछ लो और ये लोग बोले भला हम गोद के बच्चे से क्यों कर पता करें देखे उस छोटे बच्चे को बुलवा रहे हैं छोटे बच्चे से इसलिए मर्यम करें बच्चे को आगे बढ़ा करके कि मैं बदकार हूँ या नहीं इस छोटे बच्चे से बुलवा रहे हैं पिर क्या हुआ आगे इन्नी अब्दुल्लाह अतानि किताबा वजञलनी नभीया इस पर वह बच्चा कुद्रते खुदा से देखे खुद्रते खुदा से बच्चा बोल उठा कि मैं बेशक खुदा का बन्दा हूँ मुझको उसी ने किताब इन्जील अता फर्माई है और मुझको नभी बनाया छोटा बच्चा नवजात शिशु उसे बोलना क्यों कर संबब हुआ ये मेडिकल साइन्स वाले समसिस को सच मानने है मेडिकल साइन्स के पढ़ने वाले जानने वाले मानने वाले लोग इसको सच क्यों कर मानन रहें मैं कि मैं अल्ला का बंदा हूँ और अल्ला ने मुझे पैगंबर बनाया है नभी बनाया है मेरे पास अल्ला ने किताब दिया इंजील और इंजील किताब दिया ये खुद इसा बता रहे हैं और फिर अल्ला को मुहम्मद को किताब क्यों देना पड़ा ये तो विचार अधिन है वो आगे जा करके विचार करना आगे देखिए वजालनी मुबारकन अन आइना मा कुंता मा कुंतु वआवसानी बिस्सलाती वजकरती मा दुमतु है और मैं चाहे कहीं रहूं मुझको मुझको मुबारक बनाया और मुझको जब तक जिन्दा रहूं नमाज पढ़ने जकात देने की ताकिद की है और मुझको अपनी वालिदा का फर्मा बरदार बनाया है ये है कलाम अल्ला जो मैं 30 आयात तक आप लोगे सामने रखा अब आप लोगी बीचार कीजिए एक एक शब्द को मैं थोड़ा थोड़ा आहिस्ता तोड़ तोड़ करके बोला हूँ कि जिससे लोगों को बाद समझ में आ जाए और कुरान का फर्मान क्या है अल्ला क्या फर्मा रहे हैं अल्ला ने ताकिद क्या किया हुक्म किया दिया को अलाही हुक्म अलाही क्या है या अल्कलाम अल्ला क्या है इस पर मानों कहलाने वाले जरा बिचार करें कि सही अर्थों में इसमें मौनुश मातर का क्या भलाई है ये कुवारी की पेट से बच्चा पैदा कर देना और अपना रूप भूग देना ये सब अल्लह का काम है इसलिए इसलाम वाले कहरे हैं के कुरान जैसा साइनस दुनिया में और कहीं नहीं है किसी के पास नहीं है वाके में ये साइनस ही है कि कालाम अल्लह जो भूछ भ्यूछ फैरा और अल्लह का ये काम है छोटे बच्चों से भी बलवा देते घ हैं 은ва भाइला को बच्चा जनने के बाद आड़ में जाने के लिए कहते हैं, फिर खजूर खाने के लिए, खजूर कैसा तोड़ा जाए, खजूर के पेड़ को हिलाने के लिए एक अल्ला का हुकम है, तो ये सब बातें अकल रखने वाले, बुद्धी रखने वाले, बुद्धी पर को मानव इस पर चिंतन करें वीचार करें और सही अर्थों में इश्वर ये ग्यान है या नहीं इसको सोचे जाने समझे और परकें इनी शब्दों के साथ यहीं तक ही विराम दे रहा हूं धानवाद